जावेद अख्तर के बयान पर बवाल रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। बीजेपी के साथ अब विश्व हिंदू परिषद भी सक्रिय हो गई है। nagpur में विश्व हिंदू परिषद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जनजागरण और वक्त पड़ने पर आंदोलन करने की चेतावनी दी। वीएचपी ने जावेद अख्तर पर कड़ी कार्रवाई की मांग की। आपको बता दें कि हाल ही में गीतकार जावेद अख्तर ने एक इंटरव्यू में बयान दिया था, जिसमें उन्होंने तालिबान की तुलना संघ वीएचपी से की थी। इसके अलावा विहिप ने हिजाब दिन पर हुए मामले पर दोषियों को कड़ी कार्रवाई की मांग की। माफीनामा स्वीकार कर सरकार इस गंभीर आरोप पर लिपापोती कर रही है, ऐसा आरोप भी लगाया। वीएचपी ने जन्माष्टमी के दिन हुए छत्तीसगढ़ के कोंडागांव घटना की भी बात की और कहा कि यह दिखता है कि हिंदू आस्थाओं पर सुनियोजित ढंग से आघात किया जा रहा है और साथ ही हाल ही की नई वेब सीरीज द एम्पायर को भी बैन करने की मांग की, जिस पर वीएचपी ने आरोप लगाया है कि मुस्लिम आक्रांताओं का झूठा उदात्तीकरण हो रहा है। विहिप ने कहा कि ऐसी संगठनाएं हिंदू समाज को आक्रोशित कर रही है और समाज को भ्रमित करने का सुनियोजित षड्यंत्र है। आरएसएस, बजरंग दल और वीएचपी जैसे संगठन तालिबान की तरह है। इनके रास्ते में भारत का संविधान रुकावट बन रहा है। जरा सा मौका मिले तो ये तालिबान की तरह सीमा लांघने में संकोच नहीं करेंगे। ये जावेद अख्तर का वो बयान है जिसके खिलाफ बीजेपी और विश्व हिंदू परिषद एक्टिव हो गई है। मुंबई में गीतकार जावेद अख्तर के घर के बाहर बीजेपी प्रदर्शन कर रही है और अब nagpur में भी वीएचपी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आंदोलन करने की चेतावनी दी। वीएचपी ने कहा कि जावेद अख्तर का बयान उनकी अज्ञानता प्रकट करने वाला है, समाज में भ्रम फैलाने वाला है। उनके वक्तव्य से धार्मिक सौहार्द बिगड़ सकता है, इसलिए ऐसे वक्तव्य करने वालों पर कठोर से कठोर कार्रवाई की मांग वीएचपी कर रहा है।
चार पांच दिन पहले सौभाग्य से मेरा जाना अयोध्या जी में हुआ था, तो वहाँ पर अभी प्रत्यक्ष रूप से श्री राम जन्मभूमि के स्थान पर फाउंडेशन यानी नींव का काम बहुत महीनों से प्रारंभ हो चुका है, तो उसको देखने का सौभाग्य मुझे मिला। श्री राम जन्मभूमि के ऊपर एक 300 फीट बाय 400 फीट बाय 60 फीट का एक खड्डा खोदा गया है और इंजीनियरिंग मटेरियल का उसके अंदर एक नींव का निर्माण किया जा रहा है। तो अपनों, अपने को ऐसा लगता है कि सितंबर के अंत तक, इसी माह के अंत तक यह एक सिंगल स्लैब, एक बहुत बड़ी, जिसकी लगभग 300 फीट बाय 400 फीट और लगभग 50 फीट तक की जिसकी हाइट होगी, इतनी बड़ी एक सिंगल स्लैब यह तैयार हो जाएगी। उसके ऊपर ग्रेनाइट और सैंडस्टोन इसकी एक सेकंड राफ्टिंग के ऊपर इसकी स्लैब आएगी। ये होने के बाद में फाउंडेशन का काम पूर्ण हो जाएगा।
वीएचपी ने तालिबान पर कहा कि तालिबान इस्लामी शासन का क्रूर चेहरा है। शरिया कानून पर चलने वाले इस देश में प्रगति, शांति की अपेक्षा करना बेकार है। इसके अलावा nagpur में हिजाब दिवस पर हुए काम पर भी वीएचपी ने दोषियों पर कठोर से कठोर कार्रवाई की मांग की। हिंदू लड़कियों को गुमराह कर बुर्का पहनना महिला स्वतंत्रता पर प्रश्न चिन्ह है। सरकार ने कार्रवाई न कर माफीनामा स्वीकार कर इस गंभीर मामले पर लिपापोती की है। शक्ति कम होने पर माफी मांगना और फिर फिर से वही काम दोहराना यह आप लोगों का स्वभाव है, ऐसा आरोप वीएचपी ने लगाया। सरकार ने सही जांच कर दोषियों पर कठोर कार्रवाई की मांग वीएचपी कर रहा है। हाल ही में छत्तीसगढ़ में जन्माष्टमी निमित्त उपवास के बच्चों को प्रताड़ित करने का कष्टप्रद मामला दिखता है, जो हिंदुओं की आस्थाओं पर सुनियोजित ढंग से आघात किया जा रहा है। इसके अलावा वीएचपी ने वेब सीरीज पर भी तंज कसा है। कहा कि ओटीटी प्लेटफॉर्म के माध्यम से बहुत सी आक्षेपार्ह वेब सीरीज प्रदर्शित हो रही है, जिससे समाज पर विपरीत परिणाम हो रहा है। हाल ही में प्रदर्शित हुए द एलएमआर वेब सीरीज में योजनाबद्ध तरीके से मुस्लिम कर्णताओं के झूठा उद्धृतीकरण किया जा रहा है। ऐसे वेब सीरीज को बैन किया जाए, ऐसी मांग वीएचपी ने की। वीएचपी के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांदे ने कहा कि यह सभी घटनाएं हिंदू समाज को आक्रोशित करने वाली है और यह समाज को भ्रमित करने का एक सुनियोजित षड्यंत्र है। इसके विरोध में वह जनजागरण करेगा और वक्त पड़ने पर आंदोलन भी करेगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वीएचपी के प्रांत मंत्री गोविंद शेंडे, प्रांत प्रचार प्रसार प्रमुख निरंजन रिसलदवार उपस्थित थे। कैमरा पर्सन माइकल के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.